हेलो सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल pharmacy baba. आज हम बात करेंगे थायराइड ग्रंथि के बारे में। थायराइड ग्रंथि की संरचना कैसी होती है, इनसे कौन कौन सी इसमें बीमारी होती है, ठीक है, और उसमें कौन कौन सी दवाई लेनी चाहिए, इन सभी के बारे में बताऊंगा दोस्तों। सबसे पहले हम बात करें थायराइड ग्रंथि के बारे में। थायराइड ग्रंथि जो कि इसकी आकृति होती है तितली नुमा इसकी आकृति होती है दोस्तों, ठीक है। यह गर्दन के अंदर और कार्बन के ठीक ऊपर स्थित होती है। थायराइड एक प्रकार से एंडोक्राइन ग्रंथि यानी कि नलिका वाहिनी ग्रंथि होती है जो हार्मोन बनाती है, ठीक है। थायराइड विकार एक आम समस्या है जो पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है दोस्तों, ठीक है, यानी कि जो पुरुषों से ज़्यादा महिलाओं को प्रभावित करता है। मुख्यतः मुख्य तौर पर थायराइड दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक होती है हाइपोथायराइड, एक होती है हाइपरथायराइड, हाइपरथायराइडिज्म, ठीक है, ये दो होती हैं मुख्यतः। हाइपरथायराइडिज्म जो कि अत्यधिक मात्रा में थायराइड हार्मोन बनाती है, जबकि हाइपोथायराइडिज्म जो कम हार्मोन का उत्पादन करती है, यानी कि हार्मोन ये कम बनाती है। थायराइड ग्रंथि से जुड़ी अन्य गंभीर समस्याएं जैसे थायराइड एक कैंसर का नाम भी इसमें शामिल है और यह एंडोक्राइन कैंसर का सबसे सामान्य प्रकार है। इन सभी समस्याओं के कारण का पता लगाया जा चुका है दोस्तों, और टेस्ट के ज़रिए इस बीमारी की जांच भी की जा सकती है। उचित उपचार की मदद से थायराइड ग्रंथि ठीक तरह से काम कर सकती है। जीवन शैली में कुछ बदलाव लाकर जैसे संतुलित आहार, पर्याप्त मात्रा में आयोडीन का सेवन करें एवं तनाव को दूर करने के लिए योगा और ध्यान में मदद से थायराइड को नियंत्रण किया जा सकता है। थायराइड ग्रंथि से संबंधित समस्याओं को नियंत्रण के लिए मैं बताऊंगा आपको और क्या-क्या करना है। सबसे पहले करें थायराइड होता क्या है। थायराइड एक एंडोक्राइन ग्रंथि है जो टायोडिन थायरोसिन यानी कि टी थ्री और थायरोक्सिन टी फोर नामक दो हार्मोन बनाती है। इन हार्मोनों का उत्पादन और स्राव थायराइड सिस्टोमेटिक हार्मोन यानी कि टी एस एच द्वारा नियंत्रण किया जाता है। टी एच एस पिट्यूटरी में बनता है, जिससे स्राव को थायराइड रिलीज करने वाला हार्मोन या पी आर एच द्वारा नियंत्रण किया जाता है। यह हमारे शरीर में हार्मोन सामान्य चयापचय प्रक्रिया जिम्मेदार इसके लिए होती है। थायराइड ग्रंथि से ज़्यादा या कम मात्रा में हार्मोन बनाने पर थायराइड की समस्या उत्पन्न हो जाती है, जिसे ऑटोइम्यून या थायराइड ग्रंथि में कैंसर युक्त या फिर कैंसर रहित कोशिका बनाना या ग्रंथि में सूजन के कारण हार्मोन्स के उत्पादन में असंतुलन आ जाना। वैश्विक स्तर पर आप पुरुषों से ज़्यादा महिलाओं में इस बीमारी को, यानी कि महिलाएँ इस बीमारी से ग्रसित होती हैं। 0.5 परसेंट पुरुष की तुलना में 5 परसेंट महिलाएँ थायराइड की शिकार होती हैं। थायराइड हार्मोन का कम या ज़्यादा बनना शरीर के प्रत्येक कोशिका को प्रभावित कर देता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे इसकी समस्या क्या क्या होती है, इनमें क्या क्या समस्या होती हैं। हार्मोन जो कि थायराइड हार्मोन होता है, जो मेटाबॉलिक रेट, भोजन ग्रहण करने और थर्मोसिस को नियंत्रण करने के लिए अहम भूमिका निभाता है। हाइपरथायराइडिज्म में थायराइड हार्मोन अधिक मात्रा में बनाते हैं। इसे टी थ्री और टी फोर स्तर बढ़ाने और टी एच टी एस एच का स्तर घटाने लगता है। कभी कभी थायराइड ग्रंथि की सूजन के कारण स्थायी और हाइपरथायराइड हो जाता है। ठीक है, और बात करें इसमें हाइपरथायराइड और क्या होता है, यानी कि इसमें थायराइड ग्रंथि में अधिक सक्रिय होने के कारण थायराइड हार्मोन अधिक स्राव होने लग जाता है और हाइपोथायराइडिज्म जो कि थायराइड ग्रंथि में सामान्य कम मात्रा में और थायराइड हार्मोन का स्राव करती है। अब बात करें थायराइड कैंसर कैसी होती है। थायराइड कैंसर एंडोक्राइन ट्यूमर का सबसे खतरनाक रूप थायराइड कैंसर है। ऊतकों के आधार पर थायराइड कैंसर को निम्न प्रकार से बांटा गया है, मैं बताऊंगा इसके बारे में। जैसे डिफरेंशियल थायराइड कैंसर, ये पेपिलरी थायराइड कैंसर है जो फॉलिक्युलर थायराइड कैंसर के एक साथ होने पर डिफरेंशियल थायराइड कैंसर होता है। इस प्रकार का कैंसर उपकला या फिर इसके अलावा एपिथेलियम कोशिकाओं से होता है और यह थायराइड कैंसर का सबसे सामान्य रूप है। ठीक है, इसके अलावा आता है इसमें anaplastic thyroid cancer. Anaplastic thyroid cancer एक दुर्लभ और तेज़ी से बढ़ने वाला कैंसर है जिसका इलाज बहुत ही मुश्किल है। भारत में केवल दो फीसदी कैंसर ही एनाप्लास्टिक थायराइड कैंसर होता है। यह कैंसर आमतौर पे साठ या साठ से अधिक उम्र के वयस्कों में होता है। इसमें कई नई तरह की कोशिकाएं विकसित हो जाती हैं जो थायराइड के ऊतकों से बिल्कुल अलग होती हैं। अब बात करें थायराइड की समस्या क्या है, यानी कि इसके लक्षण, थायराइड संबंधित के लक्षण या फिर क्या और है इसके। सबसे पहले हाइपरथायराइडिज्म की बात करें तो इसके सामान्य लक्षण क्या है? वजन कम होना, घबराहट होना या परेशान या मूड बदलना या गलगंड यानी घेंघा रोग होना और थकान, सांस फूलना, दिल की धड़कन तेज हो जाना या फिर गर्मी ज़्यादा लगना, कम नींद आना, अधिक प्यास लगना, आँखों में लालापन या सूखापन होना, बाल झड़ना, बालों का पतला होना। ये थे आपको बता दी हाइपर हाइपरडाइज के लक्षण। अब करें हाइपोथायराइडिज्म के लक्षण क्या है। इसमें क्या ये इसके विपरीत होता है, जैसे वजन बढ़ना होता है, थकान या नाखून या बालों का कमज़ोर होना, त्वचा का रूखा या पतला होना, बालों का झड़ना, सर्दी ज़्यादा लगना, अवसाद हो यानी कि डिप्रेशन होना, मांसपेशियों में अकड़न या फिर गला बैठना या मानसिक तनाव, ये इसके लक्षण होते हैं हाइपोथायराइडिज्म के। ठीक है, अब थायराइड कैंसर क्या होता है? थायराइड कैंसर के लक्षण गले या फिर गले कैंसर या सांस लेने संबंधित रोगों के रोगों के लक्षण की तरह दिखने स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे गले में तेज़ी से गांठ का बढ़ना या फिर गर्दन में सूजन आना, आवाज़ में बदलाव आ जाना या फिर खाना निगलने में दिक्कत होना, ठीक है, या सांस लेने में परेशानी होना, बिना किसी संक्रमण या एलर्जी के लगातार खांसी का रहना, ये थे इसके कैंसर के, थायराइड कैंसर के लक्षण। अब इसकी समस्या के कारण क्या है, ठीक है, कारणों की बात करें तो सबसे करें हाइपरथायराइडिज्म की बात करें तो ये विभिन्न प्रकार के होते हैं, यानी कि ग्रेव्स डिजीज, हाइपोथायराइड के सबसे सामान्य लक्षण के ग्रेव डिजीज होता है, ठीक है। इसके अलावा थायराइड ग्रंथि में गांठ का होना, थायराइड ग्रंथि पर गांठ जो कि कैंसर युक्त न हो बनने की वजह से हार्मोन में अत्यधिक मात्रा में स्राव होना स्टार्ट हो। इसमें और आता है आयोडीन की कमी, ठीक है, आयोडीन की कमी के कारण भी इसमें यानी कि थायराइड हार्मोन्स के उत्पादन के लिए आयोडीन एक आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व है दोस्तों, ठीक है। ये माइक्रोन्यूट्रिएंट है, हालांकि आयोडीन का ज़्यादा सेवन करने से हाइपरथायराइड कम हो जाता है, यानी कि हो जाता है, ठीक है। जोखिम के कारण गर्भावस्था में या फिर धूम्रपान या फिर ऑटोइम्यून रोगों जैसे इसमें सिस्टम हो जाए। अब करें हाइपोथायराइडिज्म के कारण, ठीक है, हाइपोथायराइड की कमी के कारण हाइपोथायराइड हो जाता है। ये दो प्रकार के होते हैं, एक थायराइड ग्रंथि विकार का होना का कारण होना, दूसरा होता है पिट्यूटरी ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि होती है जो हाइपोथायराइडिज्म में संबंधित विकार के कारण होता है। दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो में इसके अलावा भी और भी जानकारी दूंगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेना है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक SHARE जरूर करना। दोस्तों आयोडीन की कमी, थायराइड ग्रंथि एक थायराइड हार्मोन बनाती है जो आयोडीन अहम सूक्ष्म अहम भूमिका निभाता है। यह उनकी कमी की वजह से हाइपोथायराइडिज्म हो जाता है दोस्तों, ठीक है। अगर <clears throat> जोखिम की बात करें, ठीक है, जोखिम परिवार के किसी सदस्य को हाइपोथायराइड होने की अन्य सदस्यों को किसी खतरा बढ़ जाता है तो इस स्थिति में जन्मजात हाइपोथायराइड बहुत सामान्य हो जाता है। इसके अलावा कम आयोडीन वाला आहार भी हाइपोथायराइडिज्म का महत्वपूर्ण कारण हो जाता है दोस्तों, ठीक है।
इसके अलावा इसके अनुवांशिक कारण भी हो जाते हैं थायराइड के, ठीक है। थायराइड कैंसर ग्रस्त व्यक्ति के जीन्स जीन्स इन कैंसर होने के खतरा सबसे ज़्यादा होता है। माता पिता या शरीर के कैंसर कैंसर पैदा वाले जीन्स के कारण थायराइड कैंसर हो जाता है। रेडिएशन में से होता था डायबिटीज़, हार्मोन्स या जीवन शैली में ये इसमें डायबिटीज़ में क्या होता है कि इम्यूनिटी रेसिटोन और टी एस एच का लेवल बढ़ने के कारण डायबिटीज़ के मरीजों में थायराइड कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। हार्मोन में क्या होता है, थायराइड कैंसर में एस्ट्रोजन अहम भूमिका निभाता है, ठीक है। ये अध्ययन में सामने आया कि जिन महिलाओं के हिस्टेरोस्कोपी यानी कि गर्भाशय निकलने की वाली सर्जरी करवाई जाती है तब थायराइड कैंसर का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। जीवन शैली की बात करें, आहार में उच्च मात्रा में नाइट्रेट लेना और फूड एडिट्स की वजन वजह से ही थायराइड कैंसर हो सकता है। धूम्रपान और शारीरिक सक्रियता की कमी भी थायराइड कैंसर पैदा करने वाली महत्व भूमिका निभा सकता है, ठीक है। अब ऑटो इम्यूनिटी ग्रेव्स डिजीज यानी कि हाइसोमेटा थायरोइडीज में मरीजों में थायराइड कैंसर अधिक खतरा बढ़ जाता है। स्पष्ट स्पष्ट करें तो ये स्पष्ट नहीं कहा जा सकता कि आयोडीन का संबंध थायराइड कैंसर से होता है। कुछ अध्ययन में ये बात सामने अभी आई कि अपर्याप्त मात्रा में आयोडीन का सेवन करने से थायराइड कैंसर हो जाता है, जबकि कई अध्ययन के ये संकेत देते हैं कि आयोडीन से भरपूर सी फूड के कारण थायराइड कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए यह बात साफ नहीं है कि आयोडीन की आयोडीन किस तरह थायराइड कैंसर का कारण बनता है। अतः बेहतर होगा कि आप सही और उचित मात्रा में आयोडीन का सेवन करें दोस्तों, जोखिम न लें दोस्तों, ठीक है। अब और हम बात करें इसकी संबंधित समस्या जो मैंने उपचार के बारे में बता दिया दोस्तों, ठीक है। इसके और सर्जरी की बात करें, थायराइड ग्रंथि को पूरा या इसका कुछ हिस्सा और गर्दन की लिम्फ नोड्स की सर्जरी से निकाला जा सकता है। सर्जरी के बाद बचे हुए थायराइड ऊतकों को रेडियो एक्टिव आयोडीन थेरेपी से निकाला जाता है, रेडिएशन थेरेपी, ठीक है। कीमोथेरेपी कीमोथेरेपी कैंसर रोधी दवाओं का एक नसों में डालने वाला होता है दोस्तों। इसके टारगेटेड थेरेपी यह कैंसर युक्त ऊतकों के दवाओं से नष्ट करता है दोस्तों, ठीक है। ये थे इसकी कुछ समस्याएं दोस्तों। अगर आपको मेरे द्वारा जो भी जानकारी अच्छी लग रही है तो आप इसे SHARE कर देना दोस्तों। कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताना मेरे को कि वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों। इसके अलावा रोगों का निदान कैसे करें कैंसर का, ठीक है। समय पर जांच और उपचार के मदद युक्त कोशिकाओं को यानी मदद से कैंसर युक्त कोशिकाओं को बढ़ाने से बढ़ने से रोका जा सकता है। हार्मोन या थायराइड हार्मोन के स्तर को प्रभावित कर कार्डियोवास्कुलर और मेटाबॉलिक समस्या उत्पन्न कर सकता है। जटिलता इसमें कुछ नहीं। इलाज के बारे में बात करें तो आप इसके लिए आप सही समय पर डॉक्टर से सही समय पर जांच।